अखंड विद्याश्रम में आपका स्वागत है। आज हम Photosynthesis या कार्बोहाइड्रेट को कैसे बनाया जाता है, वृक्ष में कैसे चलते हैं, ये दिखाने की कोशिश करेंगे। ये सारी प्रतिक्रिया अखंड भारत या सिंधु राष्ट्र की भूमि से निकली है, इतने तक ही हम सीमित रखेंगे। स्पिरिचुअल साइंस को आगे ले जाने के लिए सबसे पहले विषय जो मेरे मन में आता है कि बायोकेमिस्ट्री का जो जेनेसिस हुआ था उसके पीछे क्या कारण है। मैं जानता हूँ कि कुदरत को बनाने के बाद जो चीज़ें बनी थी, एटम है, एलिमेंट है, मॉलिक्यूल्स हैं, कंपाउंड्स हैं, जो सृष्टि में बने थे वो भूमि पे आ गए थे। भूमि पे आने के बाद सारे समुद्र में चले गए थे और समुद्र में जाने के बाद उसमें से एक एक चीज़ें उभर के आई हैं, जिसके चलते चलते आज हम जो दुनिया में देख रहे हैं, जो भूमि पे देख रहे हैं उसकी प्रतीक है, या सृष्टि में देख रहे हैं उसकी प्रतीक है। मगर भूमि एक खास जगह है जहाँ पे जो प्लांट्स बने हुए हैं और मैं मानता हूँ कि प्लांट से ही सृष्टि का निर्माण शुरू हुआ था। मिनरल किंगडम नीचे आ गई थी, फिर पानी में, गर्म पानी के समुद्र पानी में फर्स्ट यूनिसेलुलर प्लांट ऑर्गेनिज्म निकला था। उससे चलते चलते हम बढ़ते बढ़ते मिनरल से, प्लांट से, एनिमल से, ह्यूमन से सुपर ह्यूमन तक आ चुके हैं। यही सफ़र हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आ जाते हैं कि जो शुरुआत हुई थी प्लांट किंगडम की थी, वो एसेक्सुअल क्रिएशन से हुई थी, सेक्सुअल क्रिएशन नहीं थी, क्योंकि गैमेटोसाइट्स एंड्रोस या मेल या फीमेल गोनैड्स नहीं बने थे और उसमें वो चीज़ें नहीं आई थी जो स्पर्म या ओवम के तरीके से इंसान तक पहुंच सकते थे, जो शुरुआत में एसेक्सुअल ही थी। आप उसको बिना सीड के था और ग्राउंड के अंदर था और कैसे बना है हम वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अब आ जाते हैं कि सबसे बढ़िया एग्जाम्पल जो बनाना और ऑनियन में मैं देखता हूँ कि वो अपने आप में आप भूमि में डाल दीजिए, पानी में डाल दीजिए, वो अपने आप ही खुद पानी के माहौल में सूरज की गर्मी के बिना भी अंदर से वो डुप्लीकेट हो जाते हैं, रिप्रोडक्शन हो जाती है। जैसे आप नीचे देख सके हैं कि दो न्यू लीफ प्लांट जिसके हैं वो वहाँ से निकले हुए हैं, उसमें कोई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं है। दैट्स नंबर वन पॉइंट। और दूसरा जो स्टेम है उसके दस जितने होते हैं, इसका मतलब ये है कि टेन स्टेजेस ऑफ क्रिएशन आप बनाना में भी देख सकते हैं और केले में भी देख सकते हैं और ऑनियन में भी देख सकते हैं।
ये दो एग्जाम्पल मुझे अच्छी लगी थी, इसलिए मैंने वही दिखाई है। फिर जैसे पैसे पेड़ बढ़ता है, सूरज की रोशनी में Photosynthesis के कारण वो वृक्ष बन जाता है, फिर उसमें से ही फूल निकलते हैं, उसमें से ही फल निकलते हैं, उसी में सीड निकलते हैं, उससे ही आगे सेक्सुअल प्रोडक्शन शुरू हो जाती है। ये एक एग्जाम्पल मैं दे चुका हूँ ए सेक्सुअल से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। आप बनाना जो ऑनियन को एक अच्छी एग्जाम्पल है, क्योंकि उसमें दोनों स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट हैं। मैं बाकी की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा लक्ष्य दिव्यांग की तरफ ले जाने का है। अब आ जाते हैं कि जो सबसे पहले बने थे वो स्पोर्स बने थे। स्पोर्स वो रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हैं, जिससे नए सेल बनते हैं। ये सेल एक छोटा सा है जिसके तीन हिस्से हैं, सेल मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म है और अंदर का हिस्सा है। मगर अंदर का हिस्सा न्यूक्लियस की तरह नहीं है, वो ट्रिपलेट है। वो बहुत सूक्ष्म शरीर है जिससे ये बनते हैं। ये चीज़ दूसरे रिप्रोडक्टिव सेल के जूनियर होने से या मिलने से नहीं बनता है। मेल एंड फीमेल को उसका कोई आधार नहीं है, वो अपने आप में ही माइटोसिस के माध्यम से या आगे रिप्रोडक्शन शुरू कर देता है। तो इसके लिए जो स्पोर्स हैं वो गैमेट्स से अलग हैं। गैमेट को इकट्ठा होना पड़ता है, जिसको नहीं होना, और इसलिए स्पोर्स को आप ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की कह सकते हैं। वह जो गोनेड्स हैं या गैमेट्स हैं वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये अंतर है। तो इसके लिए जो स्पोर्स हैं वो बैक्टीरिया है, फंगस है, अलगे है, प्लांट्स है, जिन सब में देखे जा सकते हैं। यही मैं दिखा चुका हूँ। अब इसके आधार पे कैसे वो स्पोर्स आगे बनते बनते हैं, अब मैं वो दिखाने की कोशिश करूँगा। आप इसमें देख लीजिए, ये ब्रिटानिया एनसाइक्लोपीडिया की बहुत अच्छी पिक्चर है, जिसमें ऊपर आप देखिए कि फूल में से स्पोर्स निकल रहे हैं। वो निकल कर आप नीचे देख रहे हैं, वो गैमेटिंग स्पोर्स हैं, जर्मिनेट करने वाले हैं। फिर उसमें से यंग लेडी गैमेटोसाइट निकलती है या फाइट निकलता है, जिसे रिजॉइट और प्रोलिप्रोटोनीमा भी कहा जाता है। ये पिक्चर आप देख सकते हैं। फिर वैसे प्लांट बढ़ते बढ़ते उसमें स्पर्म निकलना शुरू हो जाते हैं, जिसमें मेल्स फीमेल्स पहले आते हैं, मेल्स बाद में आते हैं। फिर दोनों की यूनियन के बाद आगे चलकर और प्लांट बड़ा बन जाता है और फिर आके उसमें से स्पोर निकलते हैं। ए सेक्सुअल से शुरू होके सेक्सुअल तक आकर फिर स्पोर को दे, ये साइकिल जो है ये अपने आप में बहुत बढ़िया अच्छे तरीके से दिखाया। मैं समझता हूँ इतने ही काफ़ी है। ब्रिटानिया इंसाइक्लोपीडिया पिक्चर मुझे लगती है बहुत बढ़िया है, इसलिए मैं वो ऐसे ही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ।
अब आ जाते हैं कि जो बेसिक डिज़ाइन नेचर का है वो प्लांट किंगडम में कैसे उभर के आया है। और जैसे मैंने कहा है कि जो कुदरत की सबसे पहले देन इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री थी, जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और Oxygen का पहला हिस्सा था, जिसमें मीथेन, वाटर और Carbon Dioxide बनी थी, और उससे ही जो सृष्टि के सब नियम शुरू हुए हैं, वही ट्रिनिटी से चलते चलते फिर आगे एटम से एलिमेंट मॉलिक्यूल बनते मिनरल किंगडम बन के जो नीचे आई है, वहाँ से दूसरा प्लांट किंगडम ने बना है। वही जो बेसिक डिज़ाइन है, आप उसे हम देखने की कोशिश कीजिएगा कि कुदरत ने कैसे अनफोल्ड किया था, निकाला था, दुनिया के सामने पेश किया था। अब आ जाते हैं, अब स्पोर से आगे, अब स्पोर को अब ज़मीन में आगे हैं, या सीड बन गया है, सीड को आप डाल देते हैं, पानी में डाल देते हैं, अब सूरज की रोशनी या गर्मी से वो स्प्राउट होना शुरू हो जाते हैं। इसलिए हम ये स्प्राउट या सूरज में भी कर सकते हैं और घर के अंदर भी कर सकते हैं, डब्बे में भी कर सकते हैं। इसमें सूरज की रोशनी की ज़रूरत नहीं है, मगर गर्मी की ज़रूरत है, पानी की ज़रूरत है। पानी हो, गर्मी हो, तो ये कोई भी सीड अपने आप में स्प्राउट बन जाता है जो सेहत के लिए अच्छे हैं। मैं भी रोज़ स्प्राउट्स की ग्रीन ग्राम्स के स्प्राउट बनाकर खाते हैं, वो स्प्राउटिंग है, उसमें से निकल जाते हैं, मगर वो प्लांट तक नहीं पहुँचे हैं, वो सिर्फ स्प्राउटिंग है। वो चीज़ मैं दिखाने की कोशिश है जो ग्रीन प्लांट में है, जो पहला है स्प्राउट है, वही प्रोसेस है। जब आगे चलते हैं, जब स्प्राउटिंग होने के बाद जब वृक्ष बनना शुरू हो जाता है तो उसमें एक प्रतिक्रिया शुरू होती है जो कुदरत ने बनाई है। अब मैं कुदरत के डिवाइन डिज़ाइन की तरफ आ रहा हूँ ताकि आपको दिव्यंग की तरफ ले जाऊँ कि इसकी शुरुआत कैसे हुई है। जो सबसे पहले चीज़ जो कुदरत ने दिखाई है दुनिया को, वो प्लांट किंगडम में है। ये जो पिक्चर है इंटरनेट की है, इसे हम फाइबोनेची सीक्वेंस के देख सकते हैं। आप नीचे देखिए, पहले स्टेप में वन पॉइंट है, ज़ीरो जो सीड है जो स्प्राउट होने के बाद वृक्ष बनने की तरफ जाता है, तो पहला उसमें से जी चीज़ है वन और वन है, वही ट्रंक है। और उसके बाद उसके दो ब्रांचेस बन जाती हैं, फिर तीन ब्रांचेस बनती हैं, फिर पांच ब्रांचेस बनती हैं, फिर आठ बनती हैं, फिर तेरह बनती हैं, फिर इक्कीस बनती हैं। ये प्रतिक्रिया एक मैथमेटिकल डिज़ाइन से बना है जिसे हम फाइबोनेची सीक्वेंस के नाम से दुनिया में जानते हैं। आप आ जाते हैं प्लांट किंगडम की तरफ। अब डिटेल्ड स्ट्रक्चर जो है वो प्लांट सेल भी तीन हिस्सों में आप कंपाउंड माइक्रोस्कोप देख सकते हैं, सेल मेम्ब्रेन देखते हैं, साइटोप्लाज्म देख सकते हैं और न्यूक्लियस देख सकते हैं। ये डिटेल है, इसके 21 वन पार्ट हैं और अंडर कंपाउंड थ्री होंगे, वही ट्रिनिटी और 21 पार्ट्स हैं। और जो एक पार्ट सेंट्रोसोम है वो दो होके डबल होके आगे डेवलपमेंट में काम आता है, वो 22 बाई 21 फर्स्ट स्टेज है। उसके बाद 10 स्टेजेस पे चलने के बाद संपूर्णता आ जाती है, ये मैं दिखा चुका हूँ। अब आ जाते हैं ग्रीन प्लांट में एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसे हम क्लोरोप्लास्ट क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। इसी में ही सारी कुदरत की देन होती है, जिसमें आप हिस्से आप इसमें आसानी से देख सकते हैं। ये भी एनसाइक्लो ब्रिटानिया की ही पिक्चर है, जैसे आप आउटर मेम्ब्रेन में सेल मेम्ब्रेन देख रहे हैं और उसके अंदर ग्रैनुलम देख रहे हैं, उसके बाद स्टेमा है, उसके बाद इंटर मेम्ब्रेन स्पेस है, उसके बाद स्टोमा लेमिने है, थायराकॉइड है, ल्यूमन है, इनर मेम्ब्रेन है। ये सब चीज़ें क्लोरोप्लास्ट के अंदर हैं, जिसके अंदर ग्रीन सूरज की रोशनी में ग्रीन क्लोरोप्लास्ट के हिसाब से क्लोरोफिल या Photosynthesis होती है। ये स्ट्रक्चर आप आराम से देख सकते हैं और यही स्ट्रक्चर देने के बाद अब सेल का हिस्सा है, जब हमें आगे जाने के लिए एक नई दिशा दिखा देता है। अब चलिए, अब मैं आपको बैनियन ट्री या फाइकस रिलीजियोसा पिक्चर के बारे में दिखा रहा हूँ, जो भारत की परंपरा है। ये वो वृक्ष है, पीपल का ट्री है, जिसके अंदर आप बैठ सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर ही 24 आवर्स Oxygen मिलती है। जैसे मैंने आपसे पहले कहा था, मीथेन पहले शुरू हुई थी, फिर उसके साथ Oxygen आने के बाद, दोनों का मिलन होने के बाद उसी में से Carbon Dioxide और वाटर निकला है, जिसमें सृष्टि की शुरुआत हुई है। इनऑर्गेनिक मैटर ऑर्गेनिक मैटर में होके बायोकेमिस्ट्री की तरह शुरुआत वहीं से हुई थी। मीथेन प्लस Oxygen से Carbon Dioxide और वाटर, जहाँ से सृष्टि का पूरा निर्माण हुआ है, मैं दिखा चुका हूँ। और इसमें बैनियन ट्री या फाइकस रिलीजियोसा या पीपल ट्री ही एक ऐसा है जो 24 घंटे Oxygen बना सकता है, जो हमारे लिए लाभदायक है। वो प्लांट किंगडम के लिए लाभदायक है और हमारे लिए भी लाभदायक है, हर जीव जंतु के लिए इम्पोर्टेंट है। तो Oxygen को ही मैं अग्नि मानता हूँ, बिना अग्नि के कुछ नहीं हो सकता है। जितनी आप अग्नि डालेंगे उतनी ही उसमें डायनेमिज्म आ जाएगा, उसमें शक्ति बढ़ती जाएगी, और जितनी गर्मी कम होगी उसकी शक्ति कम हो जाएगी। ये भी जीवन का एक रिलीजियस एस्पेक्ट है, जो स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है, हमें जानना ज़रूरी है। इसलिए अग्नि को ज़्यादा वेदों में भी सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस अग्नि को ही दी गई है, क्योंकि गर्मी में ही चीज़ें बनती हैं, सर्दी में कुछ नहीं है। अगर हम जीवित हैं जब तक हमारे अंदर जिसमें गर्मी है, प्लांट में गर्मी है, एनिमल में गर्मी है, हम में गर्मी है, हम जीवित हैं। जब वो गर्मी ख़त्म हो जाएगी, हम अजीवित हो जाते हैं, मरण हो जाता है। इसके लिए अग्नि का होना बहुत ज़रूरी है। वही Oxygen है, यही मैं दिखा सकता हूँ। यहीं पे बैनियन ट्री Oxygen दिन में 24 घंटे देती है और इसकी शक्ल दिव्यंग की तरह है, लेंथ एंड ब्रेड्थ। वही चीज़ आप ह्यूमन ऑरा में भी देख सकते हैं। आप सोच लीजिए इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। यही मैं प्लांट किंगडम का वो वृक्ष दिखा रहा हूँ जो अपने आप में संपूर्ण है। अब आ जाते हैं कि अब जो सूरज की रोशनी है उसके दो पहलू ऐसे हैं, जैसे सुबह जब सूर्य भगवान जागते हैं छः बजे, हम गायत्री मंत्र कहते हैं, उसे हम ब्राह्मणी कहते हैं, तो उस वक्त की रोशनी में वो प्लांट में Oxygen ज़्यादा बनती है बनिस्बत की दोपहर के टाइम पे। और शाम को छः बजे जब सूरज की रोशनी अल्ट्रा इंफ्रारेड में हो जाती है, फिर भी जाके Oxygen ज़्यादा बनती है। तो इस पिक्चर में आप दो जो पूल देख रहे हैं, लेफ्ट एंड राइट में, दोनों पे Oxygen ज़्यादा बनती है। मैं वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। दोनों एक्सट्रीम में है और बीच में नहीं है। ये सूरज की रोशनी का Photosynthesis में Oxygen बनाने का तरीका है। मैं समझता कि वो साइंस समझ जाएगी तो हम अज्ञानी नहीं रहेंगे, ज्ञानी विज्ञानी प्रज्ञानी अखंडता के साथ आगे बढ़ सकते हैं। रोशनी के लिए Oxygen होना ज़रूरी है, गर्मी का होना ज़रूरी है। वही वेद दिखाने की कोशिश करें, वही सूरज भगवान भी कहें। ब्राह्मणी और रुद्राणी गायत्री के करने का मतलब यह है कि दोनों तरफ हमें Oxygen मिलनी चाहिए। अब आगे चलते हैं। मगर रात में भी कुछ ऐसे प्लांट्स हैं, जैसे मैंने दस प्लांट दिखाए हुए हैं और इनमें सबसे जो नीचे मैं लिखा है एलोवेरा, वो मेरे घर में भी वही प्लांट है, क्योंकि मैं जानता हूँ इसे हम घर के अंदर आसानी से बना सकते हैं। ये रात में भी Oxygen बनाता है, मैं यही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और जब तक कि आप Oxygen के साथ रहेंगे, संपूर्ण हंड्रेड परसेंट रहेंगे, हीमोग्लोबिन बराबर रहेगी, आरबीसी बराबर रहेंगे, Oxygen कंसंट्रेशन बराबर रहेंगे, आप बिल्कुल तंदुरुस्त रहेंगे। तो अग्नि का और Photosynthesis का, सूरज भगवान का, इसका जो जो योगदान है वो अनमोल है। मैं वही दिखाने की कोशिश की अपनी Oxygen लेवल को, चाहे आरबीसी कंसंट्रेशन हो या हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन हो या Oxygen अब्जॉर्प्शन हो, जितनी तक हो सके उसे हंड्रेड परसेंट ही रहना चाहिए। तो इसके लिए अगर आपका माहौल भी अगर बैनियन ट्री के पास है, नीम की ट्री के पास है, या एलोवेरा के पास है, या एटमॉस्फेरिक पे है, तो आप बिल्कुल तंदुरुस्त रहेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। जब मैं देख भी चुका हूँ, गार्डन में रह चुका हूँ, फॉरेस्ट में रह चुका हूँ, जंगल में रह चुका हूँ। अरण्य के इसी ही है कि पुराने ज़माने में ऋषि अपने थर्ड स्टेज में फॉरेस्ट में चले जाते थे, जंगल में चले जाते थे, उसे ही वहाँ पे ही वो अन्न किया उपनिषद लिखा करते थे। तो इसका अनमोल कि वहाँ पे Oxygen ज़्यादा है और पोल्यूशन नहीं रहेगा। ये चीज़ मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि क्योंकि जितनी Oxygen होगी, जितनी सूरज की रोशनी होगी, जितनी संपूर्णता होगी, उतना सेहत के लिए अच्छा है। बस अब आ जाते हैं कि आगे मैं Photosynthesis में क्लोरोप्लास्ट सेल में क्या होता है, कैसे, जैसे मैंने आपसे कहा है कि मीथेन और Oxygen मिलके Carbon Dioxide बनाते हैं और वाटर, ये दो चीज़ें हैं जो आगे के लिए प्रोसेस बन जाता है। जैसे आप इस पिक्चर में देखिए, ऊपर वाटर भी है और Carbon Dioxide है जो अंदर आ रही है, और तीसरी चीज़ जो अंदर है वो रोशनी आ रही है, जो सूरज की रोशनी आ रही है, उसमें जो लाइट रिएक्शन है क्लोरोप्लास्ट में, वो जो प्रोसेस है उसमें देखिए जो वाटर है वो Oxygen में बदल रहा है। वाटर ऊपर से आ रहा है और नीचे Oxygen है, उसमें हाइड्रोजन निकाल दी गई है और Oxygen को सिंगल को मॉलिक्यूलर फॉर्म में बदल दिया गया है, क्योंकि यही Oxygen हम इस्तेमाल करने वाले हैं अगर हमको सुरक्षित रहना है। यही अग्नि है जो वाटर से निकला है और अग्नि है। और दूसरी तरफ राइट साइड में देखें जो Carbon Dioxide है, जो मीथेन और Oxygen Carbon Dioxide बनी है, उससे ही कार्बोहाइड्रेट से शुगर बनती है, वो कैल्विन साइकिल में है। अब वाटर से Oxygen बनती है और Carbon Dioxide से शुगर बनती है, ये चीज़ इस पिक्चर में साफ है। मगर बीच में ATP energy molecule ADPH2 भी निकलते हैं जो एनर्जी के लिए हैं, वो कैल्विन साइकिल में आगे प्रोसेस के लिए इस्तेमाल होते हैं। मगर वो एटीपी एडीपी में बदल जाता है, प्लस एनर्जी है, NADDPH2 NADPH में बदल जाता है। वो साइकिल दोबारा इस साइकिल में चलने से वो संतुलन आ जाता है। इस किस्म का ज्ञान मुझे लगता है कि सबके लिए अनिवार्य है, ज़रूरी है, आवश्यक है। मगर अफसोस के बाद कहना पड़ता है कि दुनिया में संपूर्णता या अखंडता को नहीं दिखाया जाता। हम जो भी नॉलेज हैं खिचड़ी बनाकर दे रहे हैं, अमृत बनाकर नहीं दे रहे हैं। और मेरी कोशिश है कि जैसे मैंने सीखा है उसको संपूर्णता दिव्यांग के आधार पर ही दूं, जो मैथमेटिकल कंक्लूजन है। मैं विचारधाराओं में नहीं है, साइंटिफिक तरीके से दिखाने की कोशिश। बाकी आप जाने, आपका काम जाने। मैं अपना धर्म निभा रहा हूँ, आप अपना धर्म में। मैं किसी को बदल नहीं सकता हूँ, मगर ज्ञान का होना, कर्म योग और ज्ञान योग ही आपको अपनी तरफ से आगे ले जाएंगे। मैं जहाँ तक पहुँचा हूँ वो ज्ञान और कर्म योग के आधार पे है, मैं वही शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ अपनी सच्चाई ईमानदारी से, जैसे मैंने अनुभव करके यहाँ तक पहुँचा हूँ। ये चीज़ यहाँ है।
अब आ जाते हैं कि जो कैल्विन साइकिल है उसमें तीन Carbon Dioxide के मॉलिक्यूल से रिएक्शन शुरू होता है जो आप ऊपर देख रहे हैं। तो उसमें कार्बन फिक्सेशन हो जाती है और उसमें से ही पहले ट्रायोज बनते हैं, C three H six O two sugar form. फिर वो दो मिलकर शुगर बन जाते हैं जो आप नीचे देख रहे हैं। मगर उसके बाद ही बाकी के प्रोसेस शुरू। ये चीज़ कैल्विन साइकिल की है। मैं यही दिखा, तीन मॉलिक्यूल से शुरू होते हैं, थ्री मॉलिक्यूल बनते हैं, फिर दो बन जाते हैं, वो कहा के शुगर बन के दुनिया के सामने पेश हो जाती है। Three carbon dioxide, three triose, two hexose sugar which is glucose भी है, फ्रक्टोज भी है और बाकी चीज़ें भी, गैलेक्टोज भी है। अब आगे में हम उसकी बात करेंगे। अब आ जाते हैं कि जो Glucose का प्लांट में सिंथेसिस, और मैं आज ये कह रहा हूँ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो Glucose है, जो दूसरी इंपॉर्टेंट है वो फ्रक्टोज है, तीसरी जो है गैलेक्टोज है, उसे मोनोसैकेराइड्स में है। और डाइसैकेराइड्स में आप माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज को देखते हैं और पॉली में आप स्टार्च देखते हैं। मगर जो चीज़ें सबसे ऊपर के ऊपर क्या आती हैं, पहले Glucose है, फिर फ्रक्टोज है, तीसरा गैलेक्टोज है। ये तीन मोनोसैकेराइड ज़रूरी हैं। तो इसमें सबसे पहले हम Glucose की लेते हैं क्योंकि उसे ही हमने चेक करते हैं, वो हर जगह इस्तेमाल होता है। फ्रक्टोज दूसरा है, पहला Glucose है, दूसरा फ्रक्टोज है, तीसरा लैक्टोज गैलेक्टोज है। आप उसे देखा जाए तो अब मैं प्लांट के अंदर Photosynthesis में सेवन स्टेजेस हैं, कैसे वो तीन से शुरू होकर छः से बनकर ये बन जाता है। अब इसके बारे में जिक्र करने की मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, मगर जैसे मैंने इसमें दिखा है कि पहले थ्री कार्बन शुगर बनता है तो थर्ड स्टेज बस यही है। अब आ जाते हैं कि हम Glucose होम्योस्टेसिस को सेल और जिस्म के अंदर कह सकते हैं। मैं ह्यूमन बॉडी की तरफ लाया, आप ऊपर देखिए कि Glucose यूज़ ह्यूमन सेल में है। जो Glucose बनता है Glucose सिक्स फॉस्फेट में बदलता है, फिर फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में बदलता है, फिर फ्रक्टोज वन सिक्स बाई फॉस्फेट बनता है। ऐसे ही फिर ट्रायोज में आ जाता है। जब ट्रायोज में आता है तो वो carbon three H six O three हो जाता है, वो शुगर है, वो अपने आप में अनमोल है। मगर जब चलते चलते जब लैक्टोज और फ्रक्टोज में बन जाता है वो थ्री कार्बन एसिड बन जाता है। और जब पायरुविक एसिड है, जब Oxygen के माध्यम में रहता है तो पायरुविक एसिड बन जाता है, जब Oxygen नहीं होती है तो लैक्टिक एसिड में बन जाता है। ये ही ग्लाइकोलाइसिस का हिस्सा है, जहाँ पे भी आप टेन स्टेप देख रहे हैं। मैं बार बार यही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हर जगह आप टेन स्टेप देखेंगे। जब टेन स्टेप हैं तो आपको याद रहे कि आपको भी टेन तरीके से ही प्रेजेंट करना है।
और बाद में जो लैक्टिक एसिड और पायरुविक एसिड लिवर में कैसे फिर वो Glucose में बदलता है, वो आप राइट साइड में देख रहे हैं। ये पैरेलल दोनों चीज़ जिस्म के अंदर ही चल रहा है। पहले प्लांट किंगडम से है, अब सेल की तरफ है। तो आप देखिए कि कैसे एक एक करके आप आगे बढ़ रहे हैं। अब आ जाते हैं कि Glucose होम्योस्टेसिस, और मेरा मानना है कि Glucose की कंसंट्रेशन अगर आपकी एवरेज 111 मिलीग्राम पर 100 एमएल है तो समझिए आप ठीक हैं। अगर फास्टिंग 100 है और पोस्ट प्रैंडियल 125 जैसे आप देख रहे हैं तो आपका शुगर लेवल परफेक्ट है, संपूर्ण है, इसमें कोई दो राय नहीं है, और बीच में 111 रहेगा। Fasting 100, post prandial 125 is ideal blood sugar come what may be. मगर 80 फास्टिंग और 140 पोस्ट प्रैंडियल भी नॉर्मल है, इसमें भी कोई दो राय नहीं, वो अपने आप में एडजस्ट हो जाता है। क्योंकि कुछ लोगों की शुगर 80 तक आ जाती है, किसी की 90 के 100 है। अब मैं हूँ, मेरे पास 100 है और मैं 125 के पास में मैं 140 तक भी अगर चला जाऊँ तो मुझे सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये नॉर्मल में ही रहेगा। मगर जब 80 से नीचे आप 68 में आ जाएं और दूसरी तरफ 180 की तरफ चले जाएं तो आप कहीं ना कहीं एक सीमा में आ गए हैं, वो एलोस्टेटिक है, वो भी ठीक हो जाएगा। क्योंकि जब तक ब्लड शुगर 180 के ऊपर नहीं जाएगा, किडनीज उसको फिल्टर नहीं करेंगी। रीनल थ्रेशोल्ड 180 मिलीग्राम है, यही मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपके ज्ञान में वो संपूर्णता होनी चाहिए। ये प्री डायबिटिक स्टेट है मगर डायबिटिक नहीं है। इसको अगर आप देख लेंगे आप आगे प्रॉब्लम नहीं बनेगी, क्योंकि जब हम डायबिटीज़ मेलिटस की बात करते हैं, द डायबिटीज़ मीन यूरिन है और मेलिटस मीन स्वीट है। स्वीट शुगर जब बनता है तो भी आप डायबिटीज़ आती हैं। अगर यूरिन स्वीट नहीं है तो आप डायबिटीज़ में नहीं है। मैं यही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ अपने ज्ञान या दुनिया के ज्ञान के कारण। आप ब्लड के साथ वो भी देख लीजिए कि यूरिन शुगर देखिए, उसमें शुगर है या नहीं है। अगर बेनेडिक्ट सोल्यूशन का इस्तेमाल करके और वो ग्रीन ही ब्लू ही रहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर वो ब्लू ग्रीन बन जाता है या येलो ऑरेंज बनता है, जैसे डीप होता जाएगा, उसका मतलब आपको डायबिटीज़ वैसे ही बढ़ती जा रही है कि आपके जिस्म का जो खून है इस्तेमाल, शुगर है इस्तेमाल नहीं हो रही है, वो वेस्ट हो रही है। उससे ही सारी समस्याएं बढ़ना शुरू हो जाती हैं। जब आते नीचे जाते हैं तो जितना काम होगा या जितना बढ़ेगा उतनी ही समस्या आपकी बढ़ जाती है। वही पैथोस्टेटिक स्टेज है, डेंजरस स्टेट है। अब 42 तो हाइपोग्लाइसीमिया में आ जाएंगे तो आप मरने के पास हो जाएंगे। अगर ज़्यादा है तो भी आपको प्रॉब्लम है। अब इसके लिए आपको दवाइयों का इस्तेमाल करके जो डाइट वाइट से ठीक करना पड़ेगा। इसके लिए जो शुगर का संतुलन, Glucose का संतुलन ज़रूरी है, यही मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आ जाते हैं कि फैटी एसिड्स भी प्लांट में बनते हैं, जहाँ पे टेन स्टेजेस हैं। मगर ये चीज़ मैं इसमें ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे कि जब कार्बोहाइड्रेट से ही फैट बनते हैं, तीनों का फार्मूला हाइड्रोजन, कार्बन और Oxygen के साथ ही है। अगर ग्लू कार्ब Glucose है, कार्बन सिक्स है, हाइड्रोजन ट्वेल्व है, ओ सिक्स है, मगर ये फार्मूला यहाँ पे भी मेंटेन होता है एक्सेप्ट एक चीज़ के, ये कार्बन और हाइड्रोजन की मात्रा जो है वन इंटू टू वो मेंटेन रहती है। मगर जब H की बात, O की बात आती है तो उसकी कंसंट्रेशन H two O के हिसाब से रहनी चाहिए, कार्बन के हिसाब से वो कम हो जाती है। और क्यों कम होती है? क्योंकि उसे निकाला गया है कि जब फैटी एसिड का इस्तेमाल होगा तो एटीपी मोर प्रोड्यूस करने के लिए वही Oxygen दोबारा लेके Glucose बनाने से एटीपी बन जाती है। मैं वही आगे आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देख लीजिए, Glucose और प्रोटीन से वन ग्राम से फोर किलो कैलोरीज एटीपी बनती है। मैं जहाँ तक फैटी एसिड हैं वो नाइन किलो कैलोरीज और two point two five times more ATP बनती है। वो क्यों बनती है मैं ये दिखा रहा हूँ। अगर बीटा ऑक्सीडेशन में भी आप देखें सेंटर में, उसमें टेन स्टेजेस हैं और ये हार्ट में इस्तेमाल होता है कार्डियक मसल में। मगर राइट साइड में आप देखिए कि फैटी एसिड का फार्मूला क्या है। और लॉरिक एसिड है, कार्बन ट्वेल्व है, हाइड्रोजन ट्वेंटी फाइव, वो वही ratio C into H two is same, मगर Oxygen भी ट्वेल्व होना चाहिए था, अब उसे कम करके दो तक लाया गया है। आप मिरिस्टिक एसिड की है तो कार्बन फोर्टीन है, हाइड्रोजन ट्वेंटी है, तो वही फार्मूला है, मगर Oxygen को चौदह से कम कर दो तक लाया गया है। और पाल्मिटिक एसिड में कार्बन सिक्सटीन है, हाइड्रोजन थर्टी टू है, जो सिक्सटीन होना चाहिए था उसे दो तक लाया गया है। सेम स्टीरिक एसिड कार्बन एटीन है, हाइड्रोजन थर्टी सिक्स है, तो कार्बन Oxygen भी एटीन होना चाहिए, मगर वहाँ दो पर लाया गया है। आर्किटिक एसिड में कार्बन और फोर्टी का रेशियो वही है, Oxygen कम है। जहाँ तक सब रेशियो कार्बन और हाइड्रोजन की सी एच टू ही है। मैं जब आगे आ जाते हैं लिनोलिक एसिड में तो कार्बन अठारह है, मगर हाइड्रोजन थर्टी टू है, थर्टी सिक्स नहीं है, और Oxygen भी अठारह नहीं है, दो है। ओलिक एसिड में भी सिक्सटीन है, मगर वह थर्टी फोर है और टू है। मैं यही दिखाने जिसमें Oxygen ही निकाली गई है। अगर आप बीच में देखेंगे ऑक्सीडेशन में और कहीं ना कहीं आप Oxygen को ऐड कर रहे हैं। जो Oxygen ऐड होती है टू स्टेजेस पे, उसके आधार पे ही एटीपी ज़्यादा बनती है। इस किस्म का ज्ञान हमें बच्चों को दिखाना चाहिए ताकि उनके लगे कि कुदरत कैसे अनफोल्ड करती है। यही जीवन का सत्य है। और कैसे हाइड्रोजन, हाइड्रेशन या पानी का कैसे ऐड होता है या थायोलाइसिस कैसे होती है, वो प्रोसेस क्या है, वही पिक्चर मैंने दिखा दी है। मैं आपको विचारधारा दे रहा हूँ, एक विचारधारा आप में बन जाएगी कि यही चीज़ जीवन में है दिव्य के आधार पे। फिर आप उसे देखना शुरू कर देंगे तो आप कभी भी कोई गलती नहीं कर पाएंगे। मेरे कहने का यही मतलब है कि ज्ञान और कर्मयोग के आधार पे ही हम आगे चल सकते हैं। जितना संपूर्ण ज्ञान हमारे पास होगा, जितने हम कर्मयोगी होंगे, जितने सत्यवादी होंगे, हम उतना ही अपने आप में सच्चित आनंद का अनुभव कर पाएंगे। इसके लिए मैं वो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कुदरत ने कैसे मिनरल किंगडम से प्लांट किंगडम में Glucose तक और फैटी एसिड तक कैसे बना है, ये ही जीवन का सत्य है। अब आ जाते हैं कि जो मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अब महाग्रंथ की बात कर रहे हैं, जिसे हम मैं दिव्य सूत्र के नाम से कह रहा हूँ, वही मेरा एसेंस है, वही सारांश है, वही समरी है। आप इसमें एन इंटीग्रेटेड स्पिरिचुअल साइंस की तरफ ले जा रहे हैं जिसमें सब चीज़ें संपूर्ण हैं। मैं चाह के दुनिया देखे कि अखंड सूत्र के आधार से, या अखंड के आधार से, या अखंड दिव्य के सीक्वेंस के आधार पे ही हम संपूर्ण ज्ञान को देख सकते हैं। और शुरू से लेकर अंत तक जो भी संपूर्ण है, मैं फिर कोर की बात कर रहा हूँ, वो चीज़ों की बात कर रहा हूँ जो सत्यवादी हैं, जो हकीकत में परफेक्ट हैं, उनको शुरू से लेकर अंत तक कैसे हुआ वो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि एक सीक्वेंस बन जाए कि कुदरत ने कैसे सृष्टि के बनने से पहले उसमें कौन सा डिवाइन मैथमेटिकल, कौन से सिंबल बनाए थे, किस किस्म की शक्ल बनाई थी, वो समझ आ जाएगी तो आपका सफ़र बहुत अच्छा होगा। ज्ञान विज्ञान प्रज्ञान से अखंड तक जाना आसान हो जाएगा। अब मैं उस महाग्रंथ की बात कर रहा हूँ जिसे मैं दिव्यांग सूत्र के नाम से जानने की कोशिश। अब शुरू करते हैं कि अगले मात्रे में हमने क्या सीखा है और कैसे हमें आगे बढ़ना है। ये जो हिस्सा है हर वीडियो के अंत में आने वाला है। शुरू में वो प्रेम सब्जेक्ट है जो पिछले शिष्यों के नेक्स्ट तक आ जाता है, तो पहले वो पोर्शन है उसे पूरा समझाने के बाद इसे फिर मैं लेके आ जाऊंगा ताकि ये आपको पूरा ज्ञान मिल जाए। जो बार बार देखना चाहता है, रीइंफोर्स करना चाहिए थे, उसके लिए बार बार इसको देखना चाहता और ये स्लाइड दिन ब दिन बढ़ती जाएंगी क्योंकि जो मैंने पहले लिखा है वो भी ऐड हो जाएगा। जो अगला है, जो आगे है, वो बाद में बढ़ते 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 उसकी रशा क्या बनेगी मुझे नहीं पता है। मगर मैं समझता हूँ कि हर वीडियो जो अंत में ऐसे बढ़ते हैं वो अपने आप में संपूर्ण दिव्य के सूत्र से ही एक महाग्रंथ की तरह हो, जो आज तक किसी भी किताब में नहीं देखा गया है। जैसे किताब समझिए, चाहे वीडियो समझिए, यही जीवन का सत्य है। आप आगे चलते हैं।
अब जैसे मैंने कहा कि जीवन का पूरा शुरुआत जहाँ तक कि मैं मानता हूँ, अखंड भारत मानता है, सनातन धर्म मानता है, वो आत्मा से ही शुरू हुआ है, क्योंकि आत्मा से ही सारी चीज़ें निकली हैं। सृष्टि के निर्माण से पहले जो भी थी आत्मा ही थी। बस वो मैं दिखा चुका हूँ, उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर। शुरुआत आत्मा से शुरू हुई है सृष्टि के निर्माण से पहले। और दूसरा बात जो इम्पोर्टेंट है वो गणित विद्या में ज़ीरो से शुरू हुआ था। मैं ये भी दिखाना चाहता हूँ कि ज़ीरो की शुरुआत आत्मा के साथ जुड़ी हुई है। आत्मा शून्य ज़ीरो सब एक ही हैं। शुरुआत वही सेंटर में आप डॉट देख रहे हैं। जब वो एक्सपेंड होता है तो सर्कल बन जाता है। जब थ्री डायमेंशन आती है तो स्फेरिकल बन जाता है। तो वही डॉट से निकला है, वही शून्य है, वही आत्मा है। ये पहला स्टेप है। अब आ जाते हैं कि अब मैथमेटिक्स की तरफ हम जाने की कोशिश कर रहे थे। ये नंबर गेम है वो कैसे शुरू है। अब काफ़ी लोगों का मानना है कि ज़ीरो को आर्यभट्टा ने इन्वेंट किया था। मैं समझता गलत है। ज़ीरो शुरू से ही था, शुरू से ही है और बाकी नंबर उसी से निकले हैं। वो नंबर एक एक कैसे निकले हैं, अब मैं अपनी सोच की समझ से, मेरी आत्मा ने मुझे क्या सिखाया है, मैं वो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जस्ट इस पिक्चर को बनाते हुए कैसे मैंने नंबर गेम को समझा था। आप समझिए, शुरुआत एक है। आप इस पिक्चर में देखिए, आप एक ज़ीरो को देख रहे हैं जो शून्य भी है और सर्कल भी है, वही स्फीयर है, वही शुरुआत है, नंबर वन ज़ीरो है। और इसमें जो सर, बाहर का सर्कल है उसे मैंने नाइन छोटे डॉट के साथ बना दिया है। सेंटर में काला डॉट है, वो शून्य है जिससे शुरुआत हुई है। जो एक्सपेंडेड है वो सर्कल है और सर्कल को मैंने नाइन हिस्सों में बदल दिया है। ये स्टार्टिंग पॉइंट है ज़ीरो टू नाइन की शुरुआत। अब आगे देखते हैं कि जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट नंबर है मैथमेटिक्स में वो सात है। वो सृष्टि का वो नर्म है जिसे डिवाइन नंबर भी कह सकता हूँ, स्फेरिकल नंबर भी कह सकता हूँ, कुदरत की देन भी कह सकता हूँ, संपूर्ण है। चाहे वो भूमि है वो भी सात हिस्सों की है, अंतरिक्ष भी सात है, हेवन भी सात है, दिन भी सात है, कलर भी सात है, सब सात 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 ही ही हैं। तो सात को जब एक को मैं सात से डिवाइड करने के लिए मुझे कहा गया था तो जो नंबर उभर के आया है point one four two eight five seven, ये छः नंबर हैं, one four two eight five seven. और मुझे मैंने जब एक को चार के साथ, चार को दो के साथ, दो को आठ के साथ, आठ को पाँच के साथ, पाँच को सात के साथ, सात को एक के साथ जोड़ा था, तो ये जो पिक्चर उभर के आई है उस पर अपना ही अनमोल है। आप इसके जो सेंटर का पोर्शन है उसमें आप पाँच नंबर देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं।
आप भारत का मानना है, अखंड भारत का मानना है कि पहले देवता हैं, गॉड हैं, वो 38.19 हैं, वो तीन, छः और नौ के बीच के नंबर को कर देता है। आप इस पिक्चर को आप डाल दीजिए, आप इसमें तीन, छः, नौ, one, four, two, eight, five, seven के डालने से सारे के नाइन नंबर आप आ गए हैं। इसे वेस्ट वाले इनियाग्राम के नाम से जानते हैं, वो सिर्फ मेल गॉड को जानते हैं, उनके लिए फीमेल गॉड है ही नहीं। ये उनकी सोच है, उसके आधार पे उन्होंने की कि फिर इसी को वो महान यंत्र कह के दुनिया को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। मगर मगर इसके जो सेंटर का पोर्शन जो पाँच से शुरू हुआ था, यहाँ पे आके सात पे बन जाता है, वो भी खूबी है। अब आगे चलते हैं। मगर जहाँ तक कि मेरा मानना है कि भारत, अखंड भारत ने दुनिया को ये दिया है, शक्ता अपनी जगह है, शक्ति अपनी जगह है, बिना शक्ति के शक्ता कंप्लीट नहीं हो सकता है। सब तो मैथमेटिक्स में भी शक्ता के तीन, छः, नौ के बाद उसमें शक्ति उसके ऑपोजिट डालेंगे तो दस, ग्यारह, बारह बन जाते हैं, जहाँ पे आ जाता है। जो गॉडेस है वो दस, ग्यारह और बारह को वर्णन करती है। तो अब आके हम तेरह चीज़ पे आगे हैं। शून्य से शुरू किया था, फिर एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, जो तेरह नंबर हैं, इसमें एक पिक्चर बन जाती है जो अपने आप में विज्ञान पिक्चर है। मगर इसका जो सेंट्रल पोर्शन आप देखेंगे, जो पाँच से शुरू हुआ था, सात तक बना था, अब इसमें दस तक आ गए हैं, तो फिर भी आगे दस पे आ गए हैं। आप देखिए कितनी खूबसूरत, इसी में मैं दिव्यांग को देखता हूँ, इसी में सब कुछ है। आगे चलते हैं। अब इससे मैंने और क्या सीखा है, सबसे ज़्यादा चीज़ ये देखी है कि उसमें जो बारह नंबर उसमें उभर के आए हैं, वही बारह जोडियक साइंस हैं, राशि हैं, और उसे नौ नौ के साथ मल्टीप्लाई किया जाए तो हंड्रेड एट बन जाता है। जो नंबर इसमें से उभर के आता है कि जो पहला नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़ीरो से लेके बारह के बाद जो सीधा आ जाता है हंड्रेड एट है, वो बारह मल्टीप्लाई नाइन टाइम हंड्रेड एट है, वो ही दिव्य अंक है। शायद इसलिए ही माला में हंड्रेड एंड एट मनके रखे गए हैं। और जो मैंने पावर दिखाई है उसको भी इसमें हंड्रेड एंड एट के पास आ जाते हैं। अब आगे चलते हैं कि जब जोडियक स्थान की बात कर रहा हूँ, जहाँ नवग्रह की बात करते हैं, तो उसमें जो नाइन प्लैनेट्स हैं जो आप नीचे पिक्चर देख रहे हैं, जैसे ऊपर मरकरी है, बुधा है, वीनस है, शुक्र है, मून है, चंद्र है, जो नेक्स्ट लाइन में जुपिटर है, गुरु है, सन है, सूर्य है, मार्स है, मंगल है, या केतु है, सैटर्न है और राहु है। ये नाइन से ही बनते हैं। मगर जो दो चीज़ हैं, राहु और केतु, वो प्लैनेट नहीं है।
मगर जिस तरीके से राहु और केतु को वर्णन किया गया है, अगर उस पिक्चर को अगर आप ग्रंथों के हिसाब से देखें, राहु को आप अर्थ कह सकते हैं और जो केतु है एस्ट्रॉयड बेल्ट कह सकते हैं। अर्थ भी है और एस्ट्रॉयड बेल्ट को राहु और केतु के नाम से ही दिखाया गया है। मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप इसमें देख लीजिए, जो सूरज से शुरू होता है मरकरी तक जाता है, फिर वीनस तक जाता है, फिर मून तक जाता है, उस अर्थ तक आता है, फिर मार्स तक जाता है, फिर एस्ट्रॉयड बेल्ट तक जाता है, फिर जुपिटर तक जाता है, फिर सैटर्न तक जाता है। जितने सैटर्न, सूरज से सैटर्न तक के जो नौ हिस्से हैं वही जहाँ पे नज़र आ रहे हैं। मगर फ़र्क इतना है, अर्थ राहु के नाम से जानी जाती है, एस्ट्रॉयड बेल्ट को केतु के नाम से जाना, क्योंकि केतु में टूटी हुई जिस्म है एस्ट्रॉयड बेल्ट की तरह और राहु हेड है अर्थ की तरह। आप देखिए कितना बढ़िया ज्ञान दिया गया था। जब दोनों मिल के आते हैं तो हंड्रेड एट बन जाते हैं। मैं यही ज्ञान दुनिया को देना चाहता हूँ कि आप अखंडता को देखते हैं तो उसकी बैरूनियों को, खूबियों को देखने की कोशिश कीजिए। ये सारा जो पुराना अखंड भारत का ज्ञान है वो मैथमेटिक्स के साथ है। अगर पूरे तरीके से आप देखेंगे तो आप उसमें वो अखंडता देखेंगे जो आज तक किसी ने नहीं दिखाई है, और मेरा सौभाग्य है कि, कि मैं इसे दुनिया के सामने पेश कर पा रहा हूँ। अब आ जाते हैं कि मैथमेटिक्स में भी एक डिवाइन नंबर है। ये मेरा अनहता चक्र का मैंने पिक्चर बनाया था, इसमें जो सेंटर है वो ओम है, उसके बाद तीन ओम पे आ जाता है, फिर छः ओम नमः शिवाय है, सेम ओम श्री वासुदेवाय नमः है, फिर गायत्री मंत्र है, फिर महागायत्री मंत्र है, अखंड गायत्री मंत्र है। कैसे one three six twelve twenty four forty eight ninety six बनता है, वही चीज़ आप में देख रहे हैं। ये मंत्रों की परिभाषा है, डिवाइन मैथमेटिक्स है। मैं यही दिखाने की जहाँ पे भी वही मैथमेटिक्स चलता है कि जो एक से शुरू है ट्रिनिटी में आता है, फिर छः में बदलता है शिवाजी का नंबर, फिर वासुदेव का नंबर है, फिर गायत्री मंत्र आके महागायत्री, अखंड गायत्री। वैसे उसमें एक डिवाइन मैथमेटिक्स है, क्योंकि इसलिए डिवाइन मैथमेटिक्स ही हमें कंक्लूजन की तरफ ला सकता है, उसमें वो संपूर्णता होनी चाहिए। मैं वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आ जाते हैं कि हम कुदरत की शुरुआत कैसे हुई थी। हम मंत्रों नंबरों की बात कर चुके हैं। शुरुआत में डॉट और आत्मा एक है, ज़ीरो एक है, नंबर निकल चुके हैं। अब ये जो नंबर और आत्मा से निकले हैं उसके आधार पे हम अब यूनिवर्स कैसे बना था उसको समझने की कोशिश करते हैं। जो मैं समझता अखंड भारत की सबसे ज़्यादा स्टेटमेंट जो है कि कुदरत जो भी है, ब्राह्मण जो भी है, परमात्मा जो है, ईश्वर जो है, वो निरंकार निर्गुण ब्राह्मण ही है। निरंकार मीन उसका कोई आकार नहीं है, फॉर्मलेस है। निर्गुण है, उसकी कोई क्वालिटीज़ नहीं है, वो संपूर्ण है। तो कहीं ना कहीं formless, omnipotent, omniscient, omnipresent, universal consciousness का वर्णन है जो अपने आप में दिखता नहीं है। अगर उसे साइंस के माध्यम से मुझे बताना है, मैथमेटिक्स के माध्यम से, तो मैं यही कहूँगा इनर्ट मैटर जीनॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये मोस्ट अनस्टेबल इनर्ट मैटर है। मगर इसे मैथमेटिकल कंक्लूजन करने के लिए मैं आगे बताता हूँ कि ये जो नंबर की बात मैंने की है उसके आधार पे ये कैसे आगे बढ़ने वाला है। आप देख लीजिए जीनॉन में जो बाहर 54 प्रोटॉन्स हैं और अंदर 54 प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन्स हैं और बाहर 54 इलेक्ट्रॉन्स हैं। जो अंदर है 108 है, बाहर 54 है। उसके आधार पे ही वही है, इसलिए वो फॉर्मलेस है, उसमें संतुलन नहीं है। आप देख नहीं सकते हैं क्योंकि वो संपूर्णता इसमें नहीं है, इसमें टोटल 162 है, मगर फिर भी बाहर 54 है, 108 है, इसलिए शायद वो काला है, अंतर है, देख सकते हैं। जब प्रत्यक्ष की बात आती है, फर्स्ट मैनिफेस्टेशन की बात आती है, वो साकार सरगुण ब्राह्मण ही है जिसे हम देख सकते हैं, पोटेंट कहते हैं, महसूस कर सकते हैं। और मेरा मानना है वो इनर्ट मैटर क्रिप्टॉन है और क्रिप्टॉन में आप 108 को आसानी से देख सकते हैं। इसलिए मैंने 108 से शुरू किया था कि 108 कैसे बना है। ये स्टेबल अनस्टेबल मगर little more stable than xenon है। आप इसमें देखेंगे तो इसमें 108, 36 प्रोटॉन्स हैं, 36 इलेक्ट्रॉन्स हैं, 36 न्यूट्रॉन्स हैं, तो पावर ऑफ 108 इसमें आसानी से नज़र आ जाती है। ये संतुलन बन जाता है जिसमें सब प्रत्यक्ष है। मगर फिर ये इसको देखने के लिए आपके पास वो सोचने की, समझने की, देखने की क्षमता होनी चाहिए जो 5 सेंसेस से ज़्यादा है, जिसमें 10 सेंसेस हैं वो आसानी से देख सकता है। जैसे मैं, अब दुनिया के लोग लेंथ एंड ब्रेड्थ को ही देख पाते हैं आँखों से, और मैं जानता हूँ कि मैं आँखों के माध्यम से, आत्मा के माध्यम से, या आँखों के अंदर ही 10 डायमेंशन को हमेशा देखता रहा हूँ, आज भी देख रहा हूँ, हमेशा देखता रहूँगा। शायद इसलिए मेरे लिए इन सब चीज़ों को देखना आसान रहा है कि मैं 10 डायमेंशन को आँखों के अंदर ही देख पाता हूँ। अब आ जाते हैं कि आप प्रत्यक्ष 108 को दिखाने की कोशिश है कि कुदरत ने इसे कैसे इस्तेमाल किया है जो लोगों ने नहीं देखा है। अगर सन और मदर की तरीके में अगर देखा जाए तो इसमें देखेंगे कि सन और भूमि के बीच में 108 सन फिट हो जाते हैं, वहीं दिखाने की कोशिश की है। सूरज और भूमि के बीच में 108 सन आ जाते हैं संपूर्ण, वैसे के वैसे, 107 नहीं है, 109 नहीं है। क्या यह इत्तेफाक है? नहीं, यही कुदरत की देन है। और दूसरी तरफ आप सूरज के डायमेंशन को, डायमीटर को देखें, वो 108 अर्थ के बराबर है।
भूमि और सूरज के बीच में 108 सन्स हैं, मगर सन के ऊपर 108 भूमि लग जाती है। क्या ये भी इत्तेफाक है? आप समझ सकते हैं कि कुदरत को, कुदरत ने, क्रिएटर ने कितनी खूबसूरती से बनाया है। वो आप डिस्टेंस में देख सकते हैं, वो सब 108 के साथ जुड़ा हुआ है। वही मैंने 12 इंटू नाइन में दिखाने की कोशिश की है। अब आते हैं, भूमि सूरज से निकली है, मगर जो चंद्र है वो भूमि से निकला है। तो चंद्र और भूमि के बीच में 108 मून आ जाते हैं। मैं यही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्या ये भी इत्तेफाक है? नहीं, ये कुदरत की देन है। कुदरत हर चीज़ ने बड़ा मेटिकुलसली बनाया है। जब हम नहीं देख पाते हैं तो हम में वो तू तू मैं मैं आ जाती है। मैं वही तू तू मैं मैं ख़त्म करके इम्पेकेबल विजडम, अखंडता को दुनिया के सामने पेश करने की कोशिश। अब तक विषय हम मंत्र विद्या की करके यंत्र विद्या की है, गणित विद्या की है और तन विद्या की है। तो 108 को कैसे बनाया गया है वो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ पहले दो स्टेजेस पे। अब आ जाते हैं हम सृष्टि कैसे बनती है। अब इन चीज़ों को मैंने एक नया सिंबल दिया है, पेंटागन। ये आज तक किसी ने नहीं पहले बनाया था। आकाश को स्फेरिकल बनाया गया है, ये सत्य है। या सर्कल है या डॉट है, इसमें सत्य है। मगर आकाशभूत जो एनर्जी है जिसमें सब चीज़ें हैं, उसका सिंबल नहीं था, तो वो मैंने पेंटागन बना दिया है जिसके पांच हिस्से हैं, मगर हर कोना अपने आप में 108 ही नज़र आता है। क्या ये भी इत्तेफाक है? Five into hundred in five forty, three sixty plus eighty से ही ये बना हुआ है। यही मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप देखिए कि मैथमेटिक्स की कितनी ताकत है, और संपूर्ण दिव्यांग की तरफ होगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके लिए मैं ये सब कुछ उस तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आगे चलते हैं, इस पिक्चर को देखिए, ये भी पेंटागन्स में देख सकते हैं, मगर इसमें नीचे एक है, उसके बाद चार हैं, उसके बाद सात हैं, उसके बाद दस हैं, उसके बाद तेरह हैं। आप देख सकते हैं कि हर में एक, चार, सात, दस, तेरह नज़र आ रहा है। क्या इसके अंदर आप कुछ खूबी देखते हैं? अगर देखते हैं तो अच्छा है, अगर नहीं देखते तो मैं दिखाता हूँ। One plus three is four, four plus three is seven, seven plus three is ten, ten plus three is thirteen. तो इसमें तीन तीन ऐड होते जा रहे हैं। और दूसरी तरफ देखें तो एक है, उसके बाद वो पाँच बन जाते हैं, फिर बारह बनते हैं, फिर ट्वेंटी टू बनते हैं, फिर थर्टी फाइव। क्या उसके अंदर भी देखते हैं? पहले वो चार है, फिर वो सात है, फिर वो दस है, वही तेरह है। यही मैथमेटिक्स को आप पैटर्न को देख सकते हैं कि आपकी इंटेलिजेंस बहुत बढ़ जाएगी। क्योंकि अगर मैथमेटिकली कंक्लूसिव होना है तो जो भी चीज़ देखेंगे उसके अंदर कौन सा डिवाइन पैटर्न है, अगर वो देख पाएंगे तो आप कुदरत के साथ जुड़ जाएंगे, क्योंकि कुदरत हर चीज़ के अंदर गणित विद्या ही रखी है।
मैं जानता हूँ कि अखंड भारत में तंत्र, मंत्र और यंत्र को मान्यता दी गई थी, गणित विद्या को उस तरीके से नहीं दिया था। और मैं जानता हूँ कि गणित विद्या को लाकर मैंने उसको संपूर्ण बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि गणित के बिना जाना नहीं, मगर गणित को पहले जानते थे मगर उस तरीके से पेश नहीं किया गया था जो मैं आप दुनिया के सामने पेश करने की, क्योंकि दुनिया को अगर आप साइंटिफिक बनना है तो मैथमेटिकली कंक्लूसिव बनना ज़रूरी है, इसके लिए ये चीज़ है। अब आ जाते हैं कि सृष्टि का निर्माण, उसके लिए जो सारे गाड़ी गॉडेस आदि पराशक्ति से निकले हैं। अगर इस पिक्चर में देखेंगे तो आप 18 आर्म देख रहे हैं, नौ एक तरफ, दूसरे नौ दूसरी तरफ, शक्ता और शक्ति के बीच में ये 18 है। ये कहीं ना कहीं आर्गन 36 के ही हिस्से हैं, बस और कुछ नहीं है। अब मैं जानता हूं कि गॉडेस आदि पराशक्ति, आदि का मतलब पहली पराशक्ति जिसने बनाया है, जिस गॉड ने सृष्टि को बनाया है, जो निरंकार से शुरू हुआ है, साकार तक आया है, अब जो प्रत्यक्ष बन रहा है वो आदि पराशक्ति ही प्रत्यक्ष बना सकती है। अब आदि पराशक्ति के हाथ में, इसमें मैंने वो नहीं है दिखाया हुआ कि ब्रह्मा, विष्णु और शिव जी की तीन मूर्तियां हैं। जो ट्रिनिटी को बनाया गया है वो आदि पराशक्ति ने ही बनाया है। साथ में ब्रह्मा की जो कंसोर्ट है वो सरस्वती हैं, विष्णु की लक्ष्मी है और पार्वती शिव जी की हैं। ये तीन को तीन ही ट्रिनिटी हैं। ये ही आप दिखाने की कोशिश कि वन टू ट्रिनिटी तक हमने मैथमेटिकली कैसे डिज़ाइन किया था, कैसे दुनिया को दिया। ये पिक्चरें मैंने नहीं बनाई हैं, मैं उन पिक्चरों का इस्तेमाल करके दुनिया को दिखाना चाहे कि माता से कौन सी पहली माता है, वो आदि पराशक्ति है, वो आर्गन 40 है। मैं यही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आते हैं जो माता नंबर दो है, वो गॉडेस गायत्री है, जिसके, जिसमें से स्पाइरल गैलेक्सी और सोलर सिस्टम बना हुआ है। जो महाब्रह्मांड है वो आदि पराशक्ति से बना है, जिसके 18 डायमेंशन हैं। जो गायत्री के हैं वो 10 डायमेंशन है, उसमें 18 आर्म देखे हैं, इसमें आप 10 आर्म ही देख रहे हैं। मुझे 18 आर्म्स आर्गन में है और 10 आर्म नियॉन में है। तो ये नियॉन 21 को दिखाती कोशिश, इसमें 11 डायमेंशन है और 11 क्या का मतलब है, 10 का क्या मतलब है, इसका सूर्य भगवान के साथ क्या मतलब है, अब मैं वो दिखाने की कोशिश, क्योंकि सूर्य गायत्री को हम सूर्य का प्रतीक मानते हैं, इसलिए तत् वो डिवाइन एनर्जी, सवितुर भी सूर्य है। सावित्री और सूरज शक्ता एंड शक्ति सूर्य भगवान की है। इसमें ही स्पाइरल गैलेक्सी के टेन सन्स हैं या सोलर सिस्टम के सन और टेन प्लैनेट्स हैं, वही दिखाने की कोशिश हो रही है।
अब आ जाते हैं कि कैसे नियॉन 21 और नियॉन 21 से नियॉन 22 बना था बिग बैंग में, फिर उसमें एनर्जी से कैसे बाकी चीज़ें बनी है मैं दिखा चुका हूँ। अब इसे आगे ले जाते हैं। बिफोर क्रिएशन आदि पराशक्ति है, गाइडेंस गायत्री है। आप क्रिएशन के दूर आप गायत्री के नियॉन 21, 22 भी बन के आप प्रतिक्रिया जो हम भूमि की तरफ देख रहे हैं, हम उस दिशा में जा रहे हैं। महाब्रह्मांड को छोड़कर ब्रह्मांड से पिंडांड की तरफ आ रहे हैं। अब मेरा मानना है कि जो इंसान मानता है कि हमारा देवता सूर्य भगवान है, आदित्य है, यही चांडू की उपनिषद दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि आदित्य ही भगवान है, साक्ष्य भगवान है। जिसने आदित्य को समझ ली है वो अपने आप में संपूर्ण बन जाएगा। वो जो इंसान आदित्य से निकला हुआ है वो सिर्फ देना ही जानता है, उसे लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। और यही चीज़ शायद मैं करण में देखता कि और करण भी आदित्य का बेटा है, वो सिर्फ देना ही जानता है। सूर्य भी देना ही जानता है, उसे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो ये समझता है वो अपने आप में डिसिप्लिन बन जाएगा, वो सिर्फ हर तरीके से दुनिया की मदद करने की कोशिश करेगा। उसे कुदरत दे देगी, वो दे देगा, उसे किसी के साथ यही प्रेम है। पेरिशेबल चीज़ों से कोई अनमोल नहीं है। कमाना, जीना, बांटना, यही जीवन का सत्य है। ये आप इस चीज़ में देख सकते हैं। तो आदित्य को इसलिए माना जाता है कि मैं मानता हूँ जो सबसे छोटा एटम जो है, एलिमेंट है, वो हाइड्रोजन है, वही आदित्य है। और जो अदिति है उसके अंदर माँ और बेटी है, वो हीलियम फोर, वही हमारी अंतरात्मा है। मैं वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आ जाते हैं कि सूर्य भगवान के अंदर आप देखिए कि 22 स्टेजेस कैसे होती हैं। जो नॉर्थ पोल है वो 11 साल में नीचे आ जाता है, फिर साउथ पोल नॉर्थ पोल में और 11 साल लगते हैं। यही जो साइकिल है 11 प्लस 11 22 ईयर का, वही दिव्यांग का है। आप जहाँ पे भी 22 ही देख रहे हैं और नियॉन 22 भी वहीं पे ही है, वही रोशनी है, वही सवितुर है, वही तत्व है। आप देख लीजिए कितना मैथमेटिकली भी सेम है। मैं वो दिखा रहा हूँ जो साइंस ने कहा हुआ है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कर रहा हूँ। मगर वो पुराने स्पिरिचुअल साइंस जो अखंड भारत की है और मॉडर्न साइंस की, वो चीज़ों को दिखाने की कोशिश, दोनों संतुलन जिसमें है। आप देखिए मॉडर्न साइंस और स्पिरिचुअलिटी कैसे दोनों चीज़ों को जो आज तक कोई नहीं समझ पाया, अब मैं देख रहा हूँ ये दोनों एक ही साइड, दो अपोजिट साइड्स हैं, मगर दोनों को जानना ज़रूरी है, फिर ही जाके आप स्पिरिचुअल साइंटिस्ट बन सकते हैं, नहीं तो तू तू मैं मैं होती है। और जिस स्पिरिचुअल वाले कहते हैं जो ऊपर का सत्य है और नीचे का असत्य है, और साइंटिस्ट कहते हैं नीचे का सत्य है ऊपर वाला असत्य है, और मैं कहता हूँ दोनों अपने आप में बराबर हैं। अगर दोनों को समझेंगे, आप दोनों में एक ही चीज़ देखने वाले हैं, मगर उसमें देखने के लिए आपके लिए ज्ञान का होना ज़रूरी है, विज्ञान का होना ज़रूरी है, अखंडता का होना ज़रूरी है। मैं वही ज्ञान आपको दे रहा हूँ कि कैसे मैंने समझा है, ताकि आप भी समझें। तो फिर ये दुनिया की तू तू मैं मैं मेरे मेरा रिलीजन तेरा रिलीजन ये सोच वो सब ख़त्म हो जाए, हम दुनिया को एक जैसा ज्ञान पूरी दुनिया के लिए दें, यही जीवन का लक्ष्य है। अब आ जाते हैं कि जो सोलर सिस्टम है उसे 21 पार्ट में डाला गया है, यही उपनिषद कहते हैं। जो भूमि है वो सात हिस्सों की है, अताल टू पताल। जो अंतरिक्ष है वो सात चीज़ों में, वो आप गायत्री मंत्र के सात भुजों में देख सकते हैं। जो हेवन वह सात हैं, ये जहाँ तक ट्वेंटी लोग हैं जो आप देख सकते हैं। जो नीचे भूमि का है वो सात हैं, वो सात चक्रस हैं और सात अपलोक हैं जो ही मंत्रों में मैंने देखा है। और वही चीज़ उपनिषद दिखाने की कोशिश, अगर उसके बाहर आपको जाना है ट्वेंटी स्टेप लेकर आप ब्रह्मांड की तरफ जा सकते हैं। ये भी जीवन का सत्य साइंस के आधार पे भी सत्य है, जीवन सत्य है। इसीलिए शायद मैं भूर भवा स्वा तीनों को समझ के उसके बाद तुरिया की तरफ आसानी से जा पा रहा हूँ कि उसके बाद ही तुरिया शुरू होती है। अगर भूर है तो आ है, भुवा है तो यू है, स्वा है तो माँ है, उसके बाद तुरिया ही ब्रह्मलोक है। उसमें शायद मैं इसलिए मैं ओम को भी आसानी से समझ सकता हूँ, बना सका हूँ, देख सकता हूँ कि यही जीवन का सत्य है। अब आगे चलते हैं, जब सृष्टि बन गई तो पिंडांड जो ह्यूमन बॉडी है, जो ब्रह्मांड है, सोलर सिस्टम है, दोनों एक जैसे हैं। इसको देख के मैंने ये देखा है कि मैं इसमें first stage of creation 22 by 21 है, आसानी से देखें कि जैसे मैंने ऊपर अपने सर के ऊपर लिखा है 22 कि सर में जो हड्डियां हैं और फेस की हड्डियां 22 हैं, जिसमें 21 फिक्स्ड हैं, वन नहीं है। वही जीवन सत्य है। और टेन चक्रास वही दिखाने की, वही चीज़ आप सोलर सिस्टम में देख सकते हैं, वही चीज़ आप स्पाइरल गैलेक्सी में देखते हैं। यही हम ब्रह्मास्मि है, मैं यही हूँ, कुदरत की तरह हूँ, वही पिंडांड ब्रह्मांड। ये समझने के लिए मुझे कोई भी दिक्कत बचपन से लेकर नहीं हुई थी। ये मैं आसानी से अपनी पहली किताब अखंड में भी दिखा सकता हूँ कि 22 बाई 21 टू पावर और 10 तक इतना मैं जान चुका हूँ, दिखा चुका हूँ, अब मैं दिखा चुका हूँ। आगे चलने के लिए मुझे एक स्टेप और लेना पड़ा था। अब उसके बाद सारी चीज़ें कुदरत ने जो ऊपर बनाई थी नीचे आई हैं। डिसेंट ऑफ शक्ति की बात आती है, वही गायत्री है। और जहाँ तक कि मेरी अंतरात्मा है, हीलियम है, मेरी बचपन पैदा होने से पहले ही मुझे अंदर आ गई थी। मैं सात साल की उम्र के अंदर अंदर गायत्री को भी मैंने महसूस कर लिया था, डिसेंट आ गया था। अब उसके आधार पर मैं आगे चलने के लिए आसान हो गया है मेरे लिए।
आप वही चीज़ें मैंने पीरियडिक टेबल में दिखाई, अब उसको मैं डिटेल में समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप वहाँ से मिनरल किंगडम बनी है, ये भी मैं दिखा चुका हूँ। आप इसमें से प्लांट किंगडम निकली है, वो भी दिखा चुका हूँ। अब इसमें से ह्यूमन बीइंग निकले हैं, ये भी दिखा, मगर एक मैं दिखाना चाहूँगा, मिनरल किंगडम से plant kingdom to animal kingdom तक अपनी जगह है। मगर जब ह्यूमन की बात आती है, हम इवॉल्व हुए हैं, वो द ग्रेटेस्ट क्रिएशन। मगर इसमें जो चीज़ें हैं, जहाँ तक कि साइंस जानती है, जो लोग जानते हैं कि जो अंदर का हिस्सा है वो रेप्टिलियन ब्रेन है, अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस है, वो ब्रेन स्टेम और स्पाइनल कॉर्ड के साथ जुड़ा हुआ है। मगर उसके सराउंडिंग जो एरिया है रेप्टिलियन मैमिलियन ब्रेन है, जो लिम्बिक सिस्टम के साथ इमोशन फैमिली के साथ जुड़ा हुआ है। जो उसके ऊपर है थिंकिंग ब्रेन है, जिसे सारी दुनिया जानती है, साइंटिस्ट जानते हैं, वो कॉर्टिकल लेवल और नियोकॉर्टिकल के फोर्थ लेवल तक नज़र आता है, यही साइंस जानती है। मगर मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि neuro scientist of the world को पता भी नहीं है कि दिमाग के तीन आउटर जो लेयर्स हैं, नियोकॉर्टेक्स के outer first second and third, उसका क्या फंक्शन है लोगों को पता ही नहीं है, क्योंकि उनको पता भी नहीं है, इसलिए उसका सदुपयोग नहीं कर पाए हैं। और मैं जानता हूँ कि जो तीन लेयर्स हैं वो एंटीना टू आकाश कोश हैं, वो कुदरत के साथ जोड़ने के लिए हैं। जिसने वो कर लिया है तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है शूमैन रेजोनेंस स्पीड के अंदर, जो शूमैन ने 7.83 की बात की है, उसके पास आप आ जाएंगे, फिर आप कुदरत को देख सकते हैं। ये शूमैन भी साइंटिस्ट भी दिखा चुके हैं, आयनोस्फीयर को दिखा चुके हैं, और 78.3 की बात करते हैं जो भूमि के साथ जुड़े हैं। जो 14 है और 21 का हम उनसे भूल जाते हैं। आप किसी ने ऐसा किया है जीवन में? यस। वो कौन है? मैं मैं हूँ। अब मैं दिखा रहा हूँ कि मेरे दिमाग में जो शक्ति ईजी है, आंखें बंद करके 8.5 हर्ट्ज में थ्रू आउट ब्रेन बना सकता हूँ, जो मैंने 2008 पिक्चर में यहाँ दिखाया हुआ है। मगर आंखें खोल के मेरी जो अल्फ़ा फ्रीक्वेंसी है वो 8 हर्ट्ज है, 8.5 से वही 7.3 और 7.8 के बीच में आ जाती है। तो आप कुदरत के साथ, क्योंकि मैं कुदरत के साथ जुड़ा हूँ जी, आज तक किसी ने पहले नहीं किया है। मैं पूरी साइंस को भी चैलेंज कर रहा हूँ कि आपकी जो सोच दुनिया को दिखा रहे हैं वो अधूरी है, वो अखंडता के साथ नहीं है। ये जीवन का सत्य ये है जो संपूर्णता के साथ, अखंडता के साथ जुड़ा हुआ है। ये पहला है, शायद इसलिए मैंने पहला किया है, इसलिए मैं देवियों को पहली बार देखता हूँ, सारे यंत्रों को नए तरीके से, क्योंकि मेरे और ये विश्व के अंदर के पूरा ब्रह्मांड, महाब्रह्मांड और मैं आप एक साथ हैं, मैं वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ।
अब आ जाते हैं कि प्राइम फ़ंक्शन लाइफ के हैं। मैं इसके डिटेल में नहीं जाऊँगा कि खाना हर तरीके से हम संपूर्ण होने चाहिए, यही दिखाने की कोशिश है। अब आ जाते हैं हमारे फेल का कारण क्या कि हमें इग्नोरेंस है, हम क्या जानते भी हैं ना जानने की हमारी चेष्टा है, वही मेन कारण है। और दूसरा है जो डिवाइन मैथमेटिक्स का जो पीरियडिक टेबल है, उसमें ट्रिनिटी उभर के आती है। जो ट्रिनिटी पहली चीज़ है एटॉमिक लेवल पे आती है तो हाइड्रोजन, कार्बन और Oxygen है। हाइड्रोजन जो बेसिक एलिमेंट है, कार्बन बायोलॉजिकल है और Oxygen अग्नि है, ये तीन है। फिर उसमें से ही मीथेन, वाटर और Carbon Dioxide बनती है, जो पहले इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। अब उसमें से पानी कैसे निकलता है, आप इसका जिक्र मैं नहीं कहूँगा, इसमें पावर ऑफ टेन है, बस इतना ही काफ़ी है। और जो मीथेन है उसमें भी टेन पावर है, वही टेन स्टेजेस यहाँ पे भी नजर आता है। ये दोनों ही मेन चीज़ें हैं। जो मीथेन और Oxygen इकट्ठी होती है तो Carbon Dioxide बनती है और वाटर बनती है। मैं, मैं आगे वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो मीथेन और Oxygen है वो कैसे Carbon Dioxide वाटर बनाते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा था, जहाँ भी आके वहीं पे आगे हैं। अब इसी से सृष्टि का निर्माण शुरू हो गया था। उसके लिए Carbon Dioxide और वाटर का संपूर्ण होना ज़रूरी था। वो मीथेन और Oxygen से बना है। ये तीन कार्बन से जो बनी है उससे ही सृष्टि का निर्माण हुआ है। मैं वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब ये तीनों के तीनों आप देखेंगे जो इनर फोर प्लैनेट्स हैं, सूर्य भगवान, आदित्य, सन और एस्ट्रॉयड बेल्ट के बीच में जो है वो चार प्लैनेट हैं। जैसे वो मरकरी है, वीनस है, अर्थ है और मार्स है, जो आप चार देख रहे हैं। मगर तीन का रंग आज भी येलो ऑरेंज के पास ही है, मगर जो भूमि है उसका रंग ब्लू में बदल गया है, क्योंकि चार में शुरू में Carbon Dioxide 97 परसेंट थी। आज भी मरकरी, वीनस और मार्स में Carbon Dioxide ही है, उसमें Oxygen नहीं है। मगर प्लांट किंगडम के कारण आप Carbon Dioxide वाटर का इस्तेमाल प्लांट ने करके उसे 21 परसेंट Oxygen में बदल दिया है और कार्बन को नाइट्रोजन 78 परसेंट डालने से तुम्हारा संतुलन ही बदल, इसलिए हमें ये कुदरत बन सकती है। जहाँ पे हमने प्लांट किंगडम को देखा है, उसकी संपूर्णता को देखा है, एनिमल किंगडम को देखा है, और मनुष्य भी यहीं पे है, क्योंकि हमारे लिए वाटर, Oxygen ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं। वही चीज़ मैं आगे एक एक करके दिखाने की कोशिश करूँगा। अब यहाँ तक कि समझता हूँ कि आज के लिए इतना है, चलते हैं, मगर आखिरी पिक्चर में इसके वर्णन करने की मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं आगे और समझेंगे। मेरे मुझे लगता है कि आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you very much.